तेज बारिष ने फस्लों को नुकसान पहुँचाया है The heavy rain has damaged the crops बारिष राध भाजारी रहने की उमीद है The rain is expected to continue through the night बारिष राध भाजारी रहने की उमीद है The rain is expected to continue through the night तेज बारिश के कारण बाड़ की चिटाउनिया जारी की गई है flood warnings has been issued due to the heavy rain मेरी बहन और मैं एक कमरे में रहते है My sister and I share a room मेरी बहन और मैं एक कमरे में रहते है My sister and I share a room हम अकसर साथ में शॉपिंग करते है We often go shopping together वह मुझे कठी समस्वाएं हाल करने की तरीके सिखाती है She teaches me how to solve difficult problems वह मुझे कठी समस्वाएं हाल करने की तरीके सिखाती है She teaches me how to solve difficult problems वह हमारे पालतू जानवरों की देखभाल करती है She takes care of our pits मेरी बहन का जन्म दिन अगले हफ़ते है My sister's birthday is next week मेरी बहन का जन्म दिन अगले हफ़ते है My sister's birthday is next week कपड़े पूरी तरह से भीग चुके है The clothes are soaking wet कपड़े पूरी तरह से भीग चुके है The clothes are soaking wet च्छाता लेकर बाहर मत जो तुम भीग जाओगे Don't go outside without an umbrella You will get drenched च्छाता लेकर बाहर मत जो तुम भीग जाओगे Don't go outside without an umbrella You will get drenched जब वह घर पहुंचा तब वह पूरी तरह से भीग चुका था He was drenched by the time he reached home जब वह घर पहुंचा तब वह पूरी तरह से भीग चुका था He was drenched by the time he reached home उसने गलती से पानी अपने उपर गिरा दिया और भीग गई She accidentally spilled water all over herself and got wet उसने गलती से पानी अपने उपर गिरा लिया और भीग गई She accidentally spilled water all over herself and got wet Freezer में बर्फ पिघल रही है और टपक रही है The ice in the freezer is melting and dripping Freezer में बर्फ पिघल रही है और टपक रही है The ice in the freezer is melting and dripping छट की मरमत करनी होगी ताकि टपक न बंद हो सके The roof needs to be repaired to stop the dripping छट की मरमत करनी होगी ताकि टपक न बंद हो सके The roof needs to be repaired to stop the dripping Glass पर जमा हुई नमी टपक कर टेबल पर गिर रही है The condensation of the glass is dripping on to the table Glass पर जमा हुई नमी टपक कर टेबल पर गिर रही है The condensation of the glass is dripping on to the table उसी काम में बहुत टेंशन महसूस हो रही है She is feeling a lot of tension at work उसी काम में बहुत टेंशन महसूस हो रही है She is feeling a lot of tension at work तनाव और टेंशन आपकी सीहत को प्रभावित कर सकते हैं Stress and Tension can affect your health उसने नियमित वैयाजाजाम से अपनी टेंशन को संभाला He managed his tension with regular exercise उसने नियमित वैयाजाम से अपनी टेंशन को संभाला He managed his tension with regular exercise Tension के बावजुद वा शांत रहने की कोशिस कर रही है She is trying to stay calm despite the tension Tension के बावजुद वा शांत रहने की कोशिस कर रही है She is trying to stay calm despite the tension क्या आपको online shopping पसंद है या stores में shopping Do you prefer online shopping or shopping in stores क्या आपको online shopping पसंद है या stores में shopping इस वीकेंड स्टोर में बड़ी बिक्री हो रही है वह हमेशा शॉपिंग पर जाने से पहले एक लिस्ट बनाता है ताकि वेवस्थित रह सके वह हमेशा शॉपिंग पर जाने से पहले एक लिस्ट बनाता है ताकि वेवस्थित रह सके उसने अपनी खरीदारी पर छुट पाने के लिए एक कूपन का उप्यो किया उसने अपनी खरीदारी पर छुट पाने के लिए एक कूपन का उप्यो किया शी यूज़ अपन तो गित अडिसकाउट अन अपर परचेस क्या आप इस प्रोजेक्ट में मेरी मदद कर सकते हैं हमारी टीम ग्राहक सेवा के लिए जिम्मदार है मुझे परिक्षा से पहले अपने नोट्स को दोहराने की जरूरत है I need to revise my notes before the test मुझे परिक्षा से पहले अपने नोट्स को दोहराने की जरूरत है I need to revise my notes before the test परिक्षा के दोरान अब कल्कुलेटर का उप्योग नहीं कर सकते हैं You are not allowed to use a calculator during the exam परिक्षा के दोरान अब कल्कुलेटर का उप्योग नहीं कर सकते हैं You are not allowed to use a calculator during the exam वह अपने फुर्सत के समय में कविताएं लिखती है She writes poems in her free time वह अपने फुर्सत के समय में कविताएं लिखती है She writes poems in her free time उतने फॉर्म पर अपना पता लिखना भूल गया He forgot to write his address on the form उसने फॉर्म पर अपना पता लिखना भूल गया He forgot to write his address on the form उसने उपहार के लिए एक धन्यवाद नोट लिखा She wrote a thank you note for the gift उसने उपहार के लिए एक धन्यवाद नोट लिखा She wrote a thank you note for the gift उसने किताब बंद की और शेल्फ पर रख दिया He closed the book and put it on the shelf उसने किताब बंद की और शेल्फ पर रख दिया He closed the book and put it on the shelf दुकान रात आठ बचे बंद हो जाती है The shop closes at 8 PM दुकान रात आठ बचे बंद हो जाती है The shop closes at 8 PM उन्होंने अपनी आखे बंद की और एक गहरी सास ली She closed her eyes and took a deep breath उन्होंने अपनी आखे बंद की और एक गहरी सास ली She closed her eyes and took a deep breath उन्होंने मरमत के लिए सड़क बंद कर दिया है They have closed the road for maintenance उन्होंने मरमत के लिए सड़क बंद कर दिया है They have closed the road for maintenance उसने अपनी डाइरी बंद की और उसे बिस्तर के नीचे छुपा दिया She closed her diary and hid it under the bed उन्होंने कई बाचीत के बाचीत के बाचीत के बाचीत के बंद कर दिया The electrician repaired the broken wire Electrician नी 2D हुई तार को ठीक का दिया The electrician repaired the broken wire Tufan की दारान टेलीफोन की तार चाति ग्रस्थ हो गई The telephone wire was damaged during the storm Tufan की दारान टेलीफोन की तार चाति ग्रस्थ हो गई The telephone wire was damaged during the storm Creepy ध्यान दें की तारो को ना काटे Please be careful not to cut the wires Creepy ध्यान दें की तारो को ना काटे Please be careful not to cut the wires हम पहाड की सबसे उची चोटी पचड़े We climbed the highest peak of the mountain हम पहाड की सबसे उची चोटी पचड़े We climbed the highest peak of the mountain उसने पहाड के उपा सूरज की पहली किरन की फोटो खिची She took a photo of the sunrise over the mountain उसने पहाड की उपा सूरज की पहली किरन की फोटो खिची She took a photo of the sunrise over the mountain पहाड बर्फ से ढखा हुआ है The mountain is covered with snow उसकी कहानी ने सभी को हसाया His story made everyone laugh उसने समचार देखने के लिए टीवी चालू किया She turned on the TV to watch the news उसने समचार देखने के लिए टीवी चालू किया She turned on the TV to watch the news टीवी का remote फिर से गायब है The TV remote is missing again वह टीवी देखते हुए सो गया He fell asleep while watching TV वह टीवी देखते हुए सो गया He fell asleep while watching TV उन्होंने एक अच्छा मुवी खोजने के लिए चैनल बदल दे The switched channels to find a good movie उन्होंने एक अच्छा मुवी खोजने के लिए चैनल बदल दे The switched channels to find a good movie मुझे केबल की बजाए online TV देखना पसंद है I prefer watching TV online rather than cable मुझे केबल की बजाए online TV देखना पसंद है I prefer watching TV online rather than cable काम पर जाते से में उसकी टायर पंक्चर हो गई She got a flat tire on her way to work काम पर जाते से में उसकी टायर पंक्चर हो गई She got a flat tire on her way to work वे एक उप्योग की हुई गारी खरीदने की तलाश में है They are looking for a used car to buy वे एक उप्योग की हुई गारी खरीदने की तलाश में है They are looking for a used car to buy उसे सब्ताहांत में अपनी गारी चलाना पसंद है उसे सब्ताहांत में अपनी गारी चलाना पसंद है She enjoys driving her car on weekends उसका दिमाग बहुत तेज है He has a very sharp mind उसका दिमाग बहुत तेज है He has a very sharp mind मैं उसके दिमाग में क्या चल रहा है समझ नहीं पा रहा हूं I can't understand what's going on in his mind मैं उसके दिमाग में क्या चल रहा है समझ नहीं पा रहा हूं I can't understand what's going on in his mind वह प्यासा था، इसलिए उसने थंड़े पानी की बोतल खरी दी He was thirsty, so he bought a bottle of cold water वह प्यासा था, इसलिए उसने थंड़े पानी की बोतल खरी दी He was thirsty, so he bought a bottle of cold water उसने नहाने के लिए गर्म पानी का इंतिजाम किया मैं जल्दी तयार हो रहा हूँ ट्रेन देर से आ रही है ट्रेन देर से आ रही है समूदर में पानी की गहराई कितनी है उसने काम में बहुत सारी गलतियां की यह एक साधारन गलती थी जो हर किसी के साथ हो सकती थी यह एक साधारन गलती थी जो हर किसी के साथ हो सकती थी उस दिन मैंने उसे पहली बार देखा था उस दिन मैंने उसे पहली बार देखा था उस दिन मुझे एक अच्छी खबर मिली थी हम लोग सुबह से ही तैयारी में लगे हुए हैं हम लोग सुबह से ही तैयारी में लगे हुए हैं उसने सुबह से खाना नहीं खाया है मजे कलते हुए समय बहुत तेज बीटता है वह इतनी आलती है कि वह पूरे दिन सोते रहती है वह इतनी आलती है कि वह पूरे दिन सोते रहती है आलती होना बंद करो अर व्याजाम शुरू करो Stop being lazy and start exercising आलसी होना बंद करो और व्यायाम शुरू करो Stop being lazy and start exercising उसकी आलसी आदतों की वजह से उसे नौकरी गवानी पड़ी His laziness cost him the job उसकी आलसी आदतों की वजह से उसे नौकरी गवानी पड़ी His laziness cost him the job बिजली का बोड जल गया है The electric board is burnt बिजली का बोड जल गया है The electric board is burnt बिजली कमपनी ने नया तार लगाने का काम शुरू कर दिया है The electricity company has started the work of installing new cables बिजली कमपनी ने नया तार लगाने का काम शुरू कर दिया है The electricity company has started the work of installing new cables बिजली बिल मेरे लिए महंगा आ रहा है Electricity bill is getting expensive for me बिजली बिल मेरे लिए महगा आ रहा है Electricity bill is getting expensive for me इस इलाके में बहुत सारे पीडे काट दिये गए हैं Many trees have been cut down in this area इस इलाके में बहुत सारे पीडे काट दिये गए हैं Many trees have been cut down in this area इस building में आग लग गई थी लेकिन अब सभी सुरक्षित है There was a fire in this building but now everyone is safe इस building में आग लग गई थी लेकिन अब सभी सुरक्षित हैं There was a fire in this building but now everyone is safe उस building का निर्मान कारिट तेजी से प्रगती पर है Construction work of that building is progressing rapidly उस building का निर्मान कारिट तेजी से प्रगती पर है Construction work of that building is progressing rapidly मुझे रात में अच्छी नीद नहीं आ रही है I am not getting good sleep at night मुझे रात में अच्छी नीद नहीं आ रही है I am not getting good sleep at night उसकी नीद रात के बीच में तूट गई Her sleep was interrupted during the night उसकी नीद रात के बीच में तूट गई Her sleep was interrupted during the night मैं उसका पता ठिकाना पता करूँगी I will find his whereabouts मैं उसका पता ठिकाना पता करूँगी I will find his whereabouts ना खुद खेलते हो ना मुझे खेलने देते हो Neither you play yourself nor let me do ना खुद खेलते हो ना मुझे खेलने देते हो Neither you play yourself nor let me do एक आद दिन में मेरी जॉइनिंग लेटर मिल जाएगी यहां किसी को आने की छूट नहीं है यहां किसी को आने की छूट नहीं है हीरा फिरी करना सरासर गलत बात है अगर ऐसा चलता रहा तो मैं कैसे अंगरी जी बोल पाऊंगा ऐसा लगता है आज वो नहीं आएगा ऐसा लगता है आज वो नहीं आएगा मुझे थोड़ी देर और सोचने दो दम है तो एक्जाम क्लियर करके दिखाओ तुम्हें चीनी के बदले गुड़ खाना चाहिए वो कभी किसी की तारीफ नहीं करता है चुरुवात में वह कुछ कहना चाहता था चुरुवात में सब कुछ सही लगता है शुरुवात में सब कुछ सही लगता है यह विसय मेरी समझ से परे है इस सब्जेक्ट इस एपसल्यूटली ग्रीक टुमी धीरे धीरे वह मुझे मुर्ख बनाने लग गई Gradually she started be fooling me धीरे धीरे वह मुझे मुर्ख बनाने लग गई Gradually she started be fooling me पलक छपकते ही उसने मेरे पैसे चुरा लिए In the blink of an eye, he stole my money पलक छपकते ही उसने मेरे पैसे चुरा लिए In the blink of an eye, he stole my money Student होने के नाते में रोजाना कुछ सीखता हूँ Being a student, I learned something daily Student होने के नाते में रोजाना कुछ सीखता हूँ Being a student, I learned something daily तुम बहुत तर गए थे क्या? Were you very scared? तुम बहुत तर गए थे क्या? Were you very scared? मैं उन में से नहीं हूँ जो बहुत पढ़ाई करते हैं I am not one of those who studies a lot मैं उन में से नहीं हूँ जो बहुत पढ़ाई करते हैं मैं उन में से नहीं हूँ जो हमेशा रोते रहते हैं I am not one of those who keeps crying मैं उन में से नहीं हूँ जो हमेशा रोते रहते हैं I am not one of those who keeps crying तुमें किस प्रकार का खेल पसंद है? What kind of game do you like? तुमें किस प्रकार का खेल पसंद है? What kind of game do you like? तुम कभी नहीं सुत्रोगे You will never change तुम कभी नहीं सुद्थरोगे यू विल नेवर चेंज मेरे पास तुम्हारे लिए एक उपहार था पिछले महीने मुझे टाइफाइड हो गया था तुम्हें किस प्रकार का घर पसंद है What kind of house do you like? तुम्हें किस प्रकार का घर पसंद है? What kind of house do you like? मेरी आँखे फरफडा रही है मेरी आँखे फरफडा रही है My eyes are fluttering उसने तुम्हें क्या कहा? What did he say to you? सुना है तुम्हें क्या कहा? What did he say to you? सुना है तुम्हें उसे बुलाओगे Heard you will invite him सुना है तुम्हें उसे बुलाओगे Heard you will invite him पंखा बहुत हिल रहा है The fan is shaking a lot पंखा बहुत हिल रहा है The fan is shaking a lot चलिए मैं आपको दर्वाजे तक छोड़ देता हूँ Let me walk you to the door चलिए मैं आपको दर्वाजे तक छोड़ देता हूँ Let me walk you to the door उसकी बातों में मत आना Don't get into his words क्या मैं आपके लिए कुरसी लाओं Shall I bring you a chair मुझे उसे फोन करना पड़ रहा है I am having to call her मुझे उसे फोन करना पड़ रहा है I am having to call her उन्हें इस होटल में रुखना पड़ रहा है They are having to stay at this hotel They are having to stay at this hotel मुझे आज स्कूल जाना है I have to go to school today I have to go to school today उसे अपने परिक्षा के लिए तयारी करनी होगी हमें अगले हफ़ते शहार जाना है तुम्हें अपने प्रोजेक्ट को खत्म करना होगा तुम्हें अपने प्रोजेक्ट को खत्म करना होगा मुझे तुम्हारी सलाह चाहिए मुझे तुम्हारी सलाह चाहिए यहां बहुत शूर हो रहा है वह घर पर होना चाहिए था क्योंकि उसकी कार बाहर थी वह घर पर हो सकता था पर मैंने नहीं देखा वह घर पर हो सकता था पर मैंने नहीं देखा तुम्हारी मदद के बिना में कुछ नहीं कर सकता तुम्हारी मदद के बिना में कुछ नहीं कर सकता तुम्हारी मुसकान बच्चों को प्रेरिट करती है तुम्हारी मुसकान बच्चों को प्रेरिट करती है वह जीत जाता है पर उसे बुखार हो गया तुम्हें उसे बात करनी चाहिए थी तुम्हें उसे बात करनी चाहिए थी तुम्हें वह किताब पढ़नी चाहिए थी बहुत अच्छी है तुम्हें वह किताब पढ़नी चाहिए थी बहुत अच्छी है मैं तुम्हारी सहाईता के लिए यहां हूँ मैं तुम्हारी सहाईता के लिए यहां हूँ I am here to help you. क्या तुम्हें बिजनेस का ग्यान है? Do you have knowledge of business? मैं तुम्हें सहारा देने के लिए तैयार हूँ. I am ready to provide support. जल्दी क्यों नहीं करते? Why don't you do it quickly? जल्दी क्यों नहीं करते? Why don't you do it quickly? क्या फिर से बता सकते हैं? Can you say that again? क्या फिर से बता सकते हैं? Can you say that again? मैं बहुत ठक गई हूँ. आज रत मैं जल्दी सोने जा रही हूँ. I am exhausted. I am going to sleep early tonight. मैं बहुत ठक गई हूँ. आज रत मैं जल्दी सोने जा रही हूँ. I am exhausted. I am going to sleep early tonight. उसने अंजाने में सर्प्राइज पार्टी के बारे में बात खोल दी. She accidentally opened up about the surprise party. उसने अंजाने में सर्प्राइज पार्टी के बारे में बात खोल दी. She accidentally opened up about the surprise party. मुझे खाना बनाना अच्छी तरह से आता है. I know very well how to cook food. मुझे खाना बनाना अच्छी तरह से आता है. I know very well how to cook food. देज से ही सही लेकि तुम्हें जाना चाहिए था वहाँ. It's okay even if late, but you should have gone there. देज से ही सही लेकि तुम्हें जाना चाहिए था वहाँ. It's okay even if late, but you should have gone there. वे सब एक नंबर के धोखे बाज हैं. They all are number one cheaters. असल में उसे सब पता था. Actually, he knew everything. तुम्हें मेरी बाग सुन लेनी चाहिए थी. You should have listened to me. तुम्हें मेरी बाग सुन लेनी चाहिए थी. You should have listened to me. मेरी कमर में बहुत ज़्यादा वाला दर्द है. I have an intense pain in my back. मेरी कमर में बहुत ज़्यादा वाला दर्द है. I have an intense pain in my back. बस यह देखकर मुझे घबराहट वी. Just seeing it made me nervous. बस यह देखकर मुझे घबराहट वी. Just seeing it made me nervous. तुम देखने में तुम्हारी मा जैसी लगती हो. You look just like your mother. Just like your mother. तुम्हे टाइम से आना चाहिए था. You should have come on time. तुम्हे टाइम से आना चाहिए था. You should have come on time. देखो अब क्या होता है. See what comes next. देखो अब क्या होता है. See what comes next. क्या आप थोड़ी देर इंतिजार कर सकते हैं? Could you please wait for a while? क्या आप थोड़ी देर इंतिजार कर सकते हैं? Could you please wait for a while? मैं अपसे ध्यान रखूंगी. I will be careful here after. मैं अपसे ध्यान रखूंगी. I will be careful here after. अपनी भडास मुझ पर मत निकालो. Don't voice your frustration on me. अपनी भडास मुझ पर मत निकालो. Don't voice your frustration on me. मैं तुमें पहले ही बता दूंगी. I will let you know beforehand. मैं तुमें पहले ही बता दूंगी. I will let you know beforehand. क्या तुमने सुना नहीं मैंने क्या कहा? Did not you hear what I said? Did not you hear what I said? जल्दी करने की कोई जरूरत नहीं No need to hurry इतनी भी क्या जल्दी है आराम से चलो What's the hurry? Walk slowly इतनी भी क्या जल्दी है आराम से चलो What's the hurry? Walk slowly धीरे धीरे चले ऐसा नहों कि आप गिर जाएं Walk slowly, lest you should fall धीरे धीरे चलें ऐसा नहों कि आप गिर जाएं Walk slowly, lest you should fall तुम्हें दूसरों को पढ़ने देना चाहिए You should let others read तुम्हें इस रेस्टोरेंट से खाना लेना चाहिए You should take food from this restaurant तुम्हें इस रेस्टोरेंट से खाना लेना चाहिए You should take food from this restaurant Translate it अपनी दास साफ करो इसका अंसर कॉमेंट्स में जरूर बता है वीडियो अच्छे लगी तो प्लेस लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करे Thank you